सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग जो है कि किसी भी Number पर अगर कॉल करते हो और ऐसे में अगर आपका call nahi lag raha hai, किसी भी आप Number पर अगर कॉल कर रहे हो नहीं लग रहा है, तब आपको क्या करना है, कैसे आपका कॉल लगेगा, वो आज के इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहाँ पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ।
सो फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी Number पे कॉल लगाते हो तो किसी पर भी अगर call nahi lag raha तो आपको क्या प्रॉब्लम है, क्यों नहीं लग रहा, वो मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको देखना होगा। यहाँ पर कुछ आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में वगैरह वगैरह देखना होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना बैलेंस चेक करना है, ठीक है। आपको जो भी आपका सिम है उसका आपको बैलेंस चेक करना है, आपके फ़ोन में बैलेंस है या नहीं है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आप कॉल करते हो तो वहाँ पर आपको ये सिलेक्ट करना होगा सिम 2 या सिम 1 में अगर दो सिम लगा हुआ है तो आपको वही सिम सिलेक्ट करना है जिसमें आपके बैलेंस हो। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डुअल सिम और मोबाइल नेटवर्क, तो यहाँ पर आपको इसके अंदर आना है। इसके अंदर आने के बाद यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल सिम 1 के अंदर मेरे में बैलेंस है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एयरटेल वाले पे आ जाता हूँ। मैं एयरटेल वाले में मेरे बैलेंस पड़ा हुआ है मान लीजिए, और इसी से मैं कॉल कर रहा हूँ तो किसी को भी call nahi lag raha hai. तो ऐसे में क्या वो बताता वो भी आपको जानना होगा। मान लीजिए अगर आप किसी को कॉल लगाते हो तो अगर बिजी बता रहा है तो या फिर स्विच ऑफ बता रहा है तो हो सकता है वो Number पे उसके बता रहा हो। अगर आप और नंबरों पे भी लगाते हो तो वहाँ पर अगर कोई दिक्कत दिखाता है, यानी बिजी, स्विच ऑफ या फिर इस तरीके से अनरीचेबल, इस तरीके की अगर समस्या आती है तो वो आपकी दिक्कत नहीं, वो दिक्कत है सामने वाले बंदे की, उसका दिक्कत है उसके फ़ोन में, उसको अगर उसका स्विच ऑफ है, अगर बैटरी नहीं उसके फ़ोन में, अगर उसका फ़ोन बंद है तो स्विच ऑफ बताएगा, और अगर किसी से बात कर रहा है तो बिजी बताएगा, अगर अनरीचेबल बता रहा है या फिर नेटवर्क क्षेत्र से बाहर है तो उसमें वो उसका जो फ़ोन है उसमें नेटवर्क नहीं आ रहे हैं। ये सारी प्रॉब्लम हुई जो कि उस बंदे के फ़ोन में हो सकता है जिसको आप कॉल कर रहे हो। अगर आपके पास ये प्रॉब्लम नहीं है तब आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में जैसे कुछ और अगर आपको लिख के आता है, यानी कि यहाँ से अगर कॉल आप करते हो तो कुछ भी नहीं बताता, ऑटोमेटिक कॉल कट जाता है, या फिर आपको कुछ बताता है लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा, तब आपको क्या करना है, तब आपको ऐसा करना है कि आपको सबसे पहले यहाँ पर कुछ सेटिंग्स वगैरह चेक करना होगा। यहाँ पर जैसे नेटवर्क मोड जो है वो 2G, यहाँ से 2G 3G ये जो है ना वो सारा सेलेक्ट करना है। यहाँ से 2G 3G और परफेक्टेड और यहाँ पर 4G जो है यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, वाईफाई कॉलिंग ये मेरे में है, आपके में ये ऑप्शन नहीं होगा। अब आपको क्या करना, अगर है तो उसको ऑन करना है, अगर नहीं है कोई दिक्कत नहीं। अब आपको डाटा रोमिंग ऑन करना है। डाटा रोमिंग क्या होता है वो भी आप समझ लीजिए। डाटा रोमिंग में ये होता है, मान लीजिए आपके गांव के पास एक टावर लगा हुआ है और एक आपके गांव से थोड़ा दूर पे टावर लगा हुआ है। आप जब उस समय कॉल कर रहे हो या फिर किसी से बात कर रहे हो तो ऐसे में आपके जो गाँव का नज़दीक वाला टावर है उससे आपका नेटवर्क आ रहा है, उस टावर से आपको सिग्नल मिल रहा है। और इमरजेंसी में ऐसा मतलब बाई चांस ऐसा होता है ना कि आपका वो टावर काम करना बंद कर देता है, अगर उसकी रेंज नहीं आ पा रही है, फिर वो नेटवर्क नहीं पहुंचा पा रहा है, फिर उस टावर में कोई टेक्निकल इशू हो जाता है, तो वो टावर क्या करेगा, आपका जो नेटवर्क है वो दूसरे टावर से वो ट्रांसफर कर देगा, ऑटोमेटिक वो भेज देगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर डाटा रोमिंग की ज़रूरत लगती है, ठीक है। इसको आपको ऑन कर देना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, ये सारी चीज़ आपने चेक कर ली। उसके बाद अगर आप कॉल करते हो उसके बाद भी अगर call nahi lag रही तो आपको क्या करना है, अपना सिम कार्ड निकालना, दूसरे फ़ोन में डालना, उससे कॉल करना है। अगर उससे लगती है कॉल तो आपके फ़ोन की दिक्कत हो सकती है। फिर आपको क्या करना है, अगर दूसरे फ़ोन में लग रहा है कॉल आपके सिम से, आपके फ़ोन में नहीं लग रहा, तब आपको क्या करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर आना होगा अपने एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पर आपको आना होगा ऐप मैनेजर के अंदर। यहाँ पर जैसे आप आ जाते हो उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट करना है। यहाँ पर आपके ऐप्स के सारे लोडिंग होगी, यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आपके फ़ोन के जितने भी होंगे वो सारे लोड हो जाएंगे। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक चीज़ मैं बताता हूँ। आपको यहाँ पर एक अपना जो एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर एक को सिलेक्ट करना होगा, जो कि यहाँ पर आप देखने के लिए मिलेगा फ़ोन के नाम से। आपका हो सकता है डायलर वगैरह हो, इस तरीके से जिससे आप कॉल करते हो उसके अंदर आपको आना होगा। इंटरनल स्टोरेज के अंदर आने के बाद क्लियर डाटा क्लियर कैच कर लेना है। जैसे आप क्लियर डाटा क्लियर कैच करते हो उसके बाद आपका जो भी सेटिंग वगैरह था वो सब डिलीट हो जाएगा। यहाँ पर कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, वो लोग ये सोचेंगे कि हमारे नंबर तो नहीं डिलीट हो जाएंगे, कहीं कॉल हिस्ट्री तो नहीं डिलीट हो जाएगी। तो मैं उन लोगों को यही चीज़ बताना चाहूँगा, देखो यार जो नंबर आप सेव करते हो वो आपके जीमेल के अंदर सेव होते हैं, या फिर आपने जो भी लोकेशन आपने सेलेक्ट किया उसके अंदर होता है। सिम कार्ड के अंदर अगर आप सेव करते हो तो सिम कार्ड के अंदर सेव होता है। और उसके बाद अगर आप वहाँ पर जो कॉल हिस्ट्री वगैरह रहती है जो भी होता है वो सारा आपके जो है कि उसके अंदर सेव होता है, अपने जो स्टोरेज होता है उसके अंदर या फिर सिम कार्ड के अंदर। हमारा जो ऐप होता है उसका काम सिर्फ ये होता है उस चीज़ को रन करना, उसको वो मतलब कॉल करना है वगैरह वगैरह करना, वो सब सारी चीज़ें उसकी वहाँ पर। जैसे मान लीजिए किसी Number को आपने सेव किया है तो वो नंबर सेव तो सिम कार्ड के अंदर है, लेकिन वो दिख उसके अंदर रहा है, तो ऐसा नहीं होता। जैसे मान लीजिए आपके गाने जो हैं वो SD card में आपकी जो मेमोरी है उसके अंदर है, लेकिन जब आप अपने फ़ोन के अंदर मेमोरी डालते हो तो गैलरी ऐप जो उसके अंदर आपका वो फोटो वीडियो दिखता है। लेकिन अगर आप गैलरी ऐप को डिलीट करोगे तो इससे ये नहीं है कि आपका जो कि वो फोटो वीडियो डिलीट हो जाएगा, सिर्फ वो गैलरी ऐप डिलीट हुआ। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी वो लागू होती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये चीज़ कर सकते हो। और ये जो लास्ट ऑप्शन मैंने बताया था क्लियर डाटा का, तो ये सबसे लास्ट में करना है जब आपके फ़ोन से कॉल ना लगे। अगर किसी और के फ़ोन से आपके सिम से लग रही है, आप जब अपना सिम दूसरे फ़ोन में डालते हो तो उससे अगर लगती है तब आपको ये चीज़ करना है। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा था तो प्लीज़ सर इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।